क्या आपने कभी सोचा है कि क्या किसी की चिट्ठी इतनी ज़्यादा खास हो सकती है कि उसके लिए कोई लाखों की बोली लगा जाए? सुनने में आपको ये भले ही अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। ऐसी ही एक चिट्ठी इन दिनों लोगों के बीच चर्चा में है, जो बीते दिनों 32 लाख रुपए में बिकी है। आखिर इस चिट्ठी में ऐसा क्या लिखा है जो इसकी कीमत इतनी ज़्यादा हो गई? आपने वो कहावत तो ज़रूर सुनी होगी कि कीमत शख्स की नहीं, शख्सियत की होती है। इस चिट्ठी के साथ भी कुछ ऐसा ही है, क्योंकि इसे किसी आम इंसान ने नहीं, बल्कि अमेरिका के दूसरे राष्ट्रपति जॉन एडम्स ने लिखा था। वो भी उस समय में जब वो नवासी साल के थे। अपने जीवन के आखिरी दिनों को बोस्टन के फार्म हाउस में वह बिता रहे थे। इस समय उन्होंने 19 साल की एक लड़की के लिए ये प्रेम पत्र लिखा था। चलिए आपको बताते हैं आखिर इस चिट्ठी में है क्या। अपनी इस चिट्ठी में उन्होंने लिखा, मैं अपने सबसे अच्छे मित्र जज पीटर्स और उनकी दोस्त मिस रॉबिन्सन के परिवार के साथ अपने रिश्ते को लेकर काफ़ी खुश हूँ। मैं आपके साथ बिताए गए उस पल को जब तक जिंदा रहूँगा तब तक याद रखूँगा। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं और आप जो चाहती हैं वो आपको ज़रूर मिले। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह पत्र 14 दिसंबर 1824 को उन्होंने लिखा था, जिसे आज तक उस परिवार ने संभाल कर रखा है। इस लेटर में जॉन एडम्स के हस्ताक्षर भी हैं। इस चिट्ठी को लेकर कहा जाता है कि ब्रैकेट ने खुद एडम्स को लिखने को कहा था। इस चिट्ठी को परिवार ने एल्बम्स में संभाल कर रखी थी, जो 32 लाख रुपए में नीलाम हुई। हालांकि इस चिट्ठी को किसने खरीदा इस बात की कोई जानकारी फिलहाल नहीं मिल पाई है, लेकिन ये चिट्ठी और इसकी कीमत सारी दुनिया में चर्चा का विषय बनी हुई है।